नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अभी आप एक इशू बहुत बार देख भी रहे होंगे कि हिंदी के खिलाफ काफी ज्यादा प्रदर्शन हो रहे हैं, हिंदी भाषा के खिलाफ। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि अभी जो गवर्नमेंट है, BJP गवर्नमेंट ने क्या किया है कि जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं वहां पर क्लास टेन तक हिंदी को कंपलसरी किया जाए, इसके लिए प्रावधान लेकर आए हैं, जिसके चलते जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है उन्होंने कहा है कि आप एक तरीके से हमारे साथ भेदभाव कर रहे हो और ये चीजें जो है हम होने नहीं देंगे, हमारी रीजनल लैंग्वेज का क्या होगा। तो यहां पर इसके चलते विरोध हो रहे हैं। इवन जो साउथ इंडिया है वहां पर भी इस जो ये प्रावधान है इसकी आलोचना की जा रही है, क्योंकि ऑब्वियसली जो आप अगर साउथ इंडिया की बात करते हैं तो वहां पर बहुत टाइम हमने ऐसी चीजें देखी हैं कि वो हिंदी को प्रमोट नहीं होने देते हैं। बहुत सारी चीजों पे हमने देखा कि मेट्रो स्टेशन होगी तो वहां पर वो हिंदी में कुछ भी लिखा होता है तो उसके ऊपर काले काला रंग का पेंट कर दिया जाता है। तो वहां पर ये जो लैंग्वेज का इशू है बहुत ज्यादा सेंसिटिव इशू है। सेम अब यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट के अंदर ये चीजें होने लग रही हैं। तो आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि क्या हिंदी को हमारे पूरे देश के अंदर लागू कर देना चाहिए या फिर कोई अलग रास्ता या कोई अलग विकल्प निकाला जा सकता है। एक जहां पर आप देखेंगे what is the three language formula जो प्रमोट करने की बात की जा रही है कि आप इसको लागू कर लीजिए, बजाय कि आप पूरे देश के अंदर हिंदी लैंग्वेज को प्रमोट करने पर लगे हुए हैं। तो इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अभी भारत सरकार ने आठ पूर्वोत्तर राज्यों में हिंदी को क्लास टेन तक अनिवार्य करने का प्रावधान किया है। अब यहां पर क्लास टेन तक अगर आप हिंदी लेकर आ रहे हैं तो इसके चलते नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में बहुत बड़े तौर पर प्रोटेस्ट होने स्टार्ट हो गए हैं। इसमें कहा गया है कि हिंदी को एक तरीके से भारत की भाषा के रूप में वर्णित किया गया है और इसके चलते जो पूर्वोत्तर राज्य में काफी सारे जो संगठन हैं, विभिन्न विभिन्न प्रकार के जो संगठन हैं, उन्होंने इस कदम का विरोध करना शुरू कर दिया है। साथ ही साथ दक्षिण भारत के अंदर भी राज्यों, दक्षिण भारत के जो राज्य हैं उनके द्वारा भी केंद्र सरकार का जो फैसला है उसका क्रिटिसिज्म किया जा रहा है। इवन जो BJP के जो सपोर्टर्स हैं साउथ इंडिया के अंदर काफी सारी जो पार्टी जो है वो BJP को सपोर्ट करती हैं, उन्होंने एक तरीके से इस मूव की आलोचना की है और कहा है कि आप एक काम करिए ना, आप त्रिभाषा नीति यानी थ्री लैंग्वेज पॉलिसी को लेकर आइए, बजाय कि आप हिंदी को प्रमोट कर रहे हो उसके खिलाफ, उसके बजाय आप अंग्रेजी, हिंदी और स्थानीय भाषा यानी रीजनल लैंग्वेज आप इनको लेकर आइए ना, इसका समर्थन कर रहे हैं। अब एक्चुअल में जो अमित शाह जी हैं उनका कहना है कि इंग्लिश को प्रमोट नहीं किया जाना चाहिए, एक तरीके से जो भारत की लैंग्वेज है उन्हीं को प्रमोट किया जाए, ये उनका तर्क है।
अब यहाँ जो पूर्वोत्तर संगठन है उनके द्वारा जो तर्क दिए गए हैं वो ये हैं कि एक तो ये जो पूर्वोत्तर राज्य हैं उनको छठी अनुसूची के अकॉर्डिंग संरक्षित किया गया है, यानी कि वहां पर सिक्स शेड्यूल के अंदर प्रोटेक्ट किया गया है जो पूर्वोत्तर राज्य हैं। प्रोटेक्ट करने का मतलब है कि यहाँ भारत सरकार के द्वारा अगर कोई कानून बनाया जाता है तो इनके पास इतनी पावर दी गई है कि आप वहां पर इनसे बिना पूछे, ये जो राज्य हैं पूर्वोत्तर, इनसे बिना पूछे वो चीजें वहां पर लागू नहीं कर सकते। उनके अंदर कुछ ना कुछ फेरबदल करना पड़ेगा या फिर यहाँ पर अनुमति लेनी पड़ेगी, क्योंकि आपको पता है कि ये ट्राइबल एरिया है, इनको कहीं ना कहीं संरक्षण की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो इस करके यहाँ पर पावर दी गई है। तो कहा गया कि जो केंद्र सरकार का जो कदम है वहां पर छात्रों पर जो हिंदी भाषा को जो थोपा जा रहा है वो नहीं हो सकता। साथ ही साथ यहाँ कहा जा रहा है कि इससे भेदभाव होगा, डिस्क्रिमिनेशन होगा। डिस्क्रिमिनेशन क्या होगा, क्योंकि देखिए आपने हिंदी स्पीकर्स को प्रमोट कर दिया, वहां पर वो इकोनॉमिकली, एकेडमिक या एडमिनिस्ट्रेटिव तौर पर वो काफी ज्यादा उभर कर सामने आएंगे, उनके पास पावर होगी, जिससे क्या है कि नॉन हिंदी जो राज्य हैं उनके ऊपर एक तरीके से नियंत्रण स्थापित करने की कोशिश करेंगे जो हिंदी स्पीकर्स हैं। तो ये इनका कहना है। अब हिंदी भाषा और पहचान की समस्या को लेकर कुछ बातें बात कर लेते हैं। आपको पता है कि लैंग्वेज बहुत ज्यादा एक क्रिटिकल इशू है हमारे देश में, क्योंकि 1953 के अंदर जैसे प्रोटेस्ट हुए थे पोटी श्री रामुलु जी, जहां पर उनकी डेथ हो गई थी तिरपन दिन के अनशन के बाद, और आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश तेलुगु भाषा के लिए एक अलग से राज्य की मांग की जा रही थी, तब उनकी जब डेथ हुई थी वहां पर एक अलग से राज्य बनाया गया था। तो इवन लैंग्वेज के आधार पर राज्य बनाया जाए, इसके लिए लोगों ने अपनी जान तक दी है। तो एक बहुत बड़े एक सेंसिटिव इशू है, हम इसको नहीं कह सकते यार भाषा ही तो है, नहीं। जो अगर आप दक्षिण भारत की बात करें तो वो लैंग्वेज को लेकर बहुत ज्यादा सीरियस है, बहुत ज्यादा सेंसिटिव है। तो कहा गया है कि देखिए राज्य का भाषीय संगठन, भारत के जो अधिकांश जो राज्य हैं उनका गठन भाषा के आधार पर ही किया गया है, और भारत में जैसे लिमिटेड रिसोर्सेज हैं अपनी के कारण जो पहचान को लेकर वहां पर भाषाओं को भाषाओं को लेकर संघर्ष बढ़ रहा है। साथ ही साथ भाषाओं के विभाजन के उदाहरण में अगर मैं बात करूं कि क्या एग्जाम्पल है कि लैंग्वेज के आधार पर जो राज्य बनाए गए हैं, देखो एक तो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण मुद्दा रहा ही है। भाषा के आधार पर सबसे पहले तो आंध्र प्रदेश बना था, सबसे पहला राज्य गठित हुआ था भाषा के आधार पर, फिर पंजाब आया, फिर गुजरात आया, और यहाँ पर जैसे भाषा का एक तरीके से दबदबा देखा गया, भाषा को लेकर जैसे सेंसिटिविटी देखी गई, तो उससे पता चलता है कि काफी ज्यादा लोग जो है अपनी लैंग्वेज से कनेक्टेड हैं। और संघर्ष प्रबंधन का साधन, देखिए यहाँ पर ये काफी ज्यादा एक बढ़िया एक हम कह सकते हैं कि पॉइंट है। इसमें कहा गया है कि लैंग्वेज को एक तरीके से ऐसे यूज किया जाना चाहिए कि जो जातीय संघर्ष है वो कहीं ना कहीं उसको खत्म किया जाए। ऐसे नहीं कि आप लैंग्वेज इशू लेकर आ गए हो और लैंग्वेज इशू से जो लोग रह रहे हो आराम से उन्हीं के अंदर प्रोटेस्ट होना शुरू हो गए हो। और यहाँ पर ये सब चीजें कर कर आप क्या करेंगे कि आप एक संघीय सहयोग विकसित करने के लिए भाषा नीति पर राज्यों को स्वायत्तता यानी वहां पर ऑटोनॉमी दीजिए और त्रिभाषा सूत्र लागू करने की तुलना में अधिक व्यवहार विकल्प हो सकते हैं। मतलब कि आप त्रिभाषा को यानी Three-Language Formula जो है वो इसको लागू करने का काफी ज्यादा बढ़िया एक असर देखने को मिल सकता है। वैसे Three-Language Formula जो है वो इतना कारगर भी नहीं है, इसको लेकर भी जो साउथ इंडिया है या इवन हम नॉर्थ इंडिया की बात कर लें तो ये कहीं ना कहीं जो है विफल हो रहा है। अब बात करेंगे त्रिभाषा सूत्र क्या है यानी थ्री लैंग्वेज Three-Language Formula क्या है और इसकी जरूरत क्या है। एक तो इसके बारे में अगर बात करें तो त्रिभाषा सूत्र जो है वो पहली बार कोठारी आयोग द्वारा 1968 के अंदर प्रस्तावित किया गया था। अब इस योजना के तहत पहली भाषा, दूसरी भाषा, तीसरी भाषा, तीन भाषाएं बोली गई थी। पहली ये कि एक तो सबसे पहले मातृभाषा यानी क्षेत्रीय भाषा के अंदर होगी, मतलब कि अगर आप पंजाब से हैं तो पंजाबी जो है आपकी जो रीजनल लैंग्वेज वहां पर रहेगी। अब यहां इसके अलावा दूसरी भाषा होगी हिंदी भाषी राज्यों में, जहां पर लोग हिंदी बोलते हैं तो वहां पर आधुनिक भारतीय भाषाएं, आधुनिक भारतीय भाषाएं और अंग्रेजी होगी हिंदी के अलावा। और जो गैर हिंदी भाषी राज्य हैं वहां पर या तो हिंदी होगी या फिर अंग्रेजी होगी। तीसरी भाषा का क्या है, जो हिंदी भाषी राज्य है वहां पर अंग्रेजी होगी या आधुनिक आधुनिक भारतीय भाषा होगी जो ऊपर वाले में जो थी। लेकिन यहाँ पर ये चेंज ये कर दिया गया कि जो गैर हिंदी भाषी राज्य हैं जहां पर आप अंग्रेजी रखिए और आधुनिक भारतीय भाषा रखिए, ना कि हिंदी रखिए जैसे ऊपर वाले में हिंदी रखा गया था। अब इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? देखिए, प्राथमिक उद्देश्य बहुभाषावाद और राष्ट्रीय सद्भाव को बढ़ावा देना है। कोठारी समिति की रिपोर्ट में कहा गया था कि भाषा सीखना बच्चे के संज्ञानात्मक विकास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसलिए इसकी आवश्यकता है। और इसका हम मोडस ऑपरेंडी अगर बात करें तो देखिए, माध्यमिक स्तर पर राज्य सरकारों को त्रिभाषा सूत्र अपनाना था, लेकिन कहीं ना कहीं ये फेल हो गए। इसमें हिंदी भाषी राज्यों में हिंदी और अंग्रेजी के अलावा जो आधुनिक भारतीय भाषा का अध्ययन करना शामिल था। अब इस आधुनिक भारतीय भाषा के अंदर कौन से कौन सी भाषा आनी थी? जो दक्षिण भाषाओं, दक्षिण भारत के अंदर जो भी भाषाएं बोलने जानी थी उस उनमें से कोई एक चुननी थी। और जो गैर हिंदी भाषी राज्य हैं वहां पर क्षेत्रीय भाषा के और अंग्रेजी के साथ साथ हिंदी का अध्ययन किया जाना था। मतलब कि जो हमारे उत्तर भारत में है तो वहां पर हिंदी तो है ही है क्योंकि हम हिंदी बोल रहे हैं, साथ ही साथ आप दक्षिण भारत की कोई एक तमिल, तेलुगु, कन्नड़ कोई एक जो है वहां पर यहाँ पर आप सीखिए। सेम टू सेम जो हमारा जो सदर्न पार्ट हो गया इंडिया का, वहां पर जो भी रीजनल लैंग्वेज है साथ ही साथ वहां पर इंग्लिश और हिंदी भी सीखिए। तो ये बात बोली गई थी। अब इसमें समस्या क्या है? समस्या यह आई जो हिंदी पट्टी राज्य हैं जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, राजस्थान ये हो गए, तो यहाँ पर त्रिभाषा सूत्र जो है वो एक तरीके से विफल हो गया, वो बढ़ावा नहीं दे पाए जो जो दक्षिण भारत की जो लैंग्वेज है उनको। और जो तमिलनाडु है सेम टू सेम वहां पर तमिलनाडु में ऐसा नहीं है कि सदर्न पार्ट ने बहुत अच्छा काम कर दिया, इन्होंने भी अच्छा काम नहीं किया। इन्होंने देखिए तमिलनाडु हो गया, पुडुचेरी हो गया, त्रिपुरा हो गया, ये जो राज्य हैं यहाँ पर जो स्कूली पाठ्यक्रम है वहां पर हिंदी पढ़ाने के लिए तैयार ही नहीं हुए और इसके बजाय उन्होंने इस मुद्दे की स्वायत्तता की मांग कर डाली। यानी उन्होंने कहा कि भाई ऑटोनॉमी चाहिए, हमें अपनी एक खुद का मतलब हम नियंत्रण कर सकें, ये उन्होंने मांग कर डाली। तो आप देखेंगे ये त्रिभाषी सूत्र जो है यानी Three-Language Formula है, ये भी कहीं ना कहीं विफल हो रहा है। तो सरकार को लग, सरकार को ऐसा चाहिए या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट को ऐसा करना चाहिए कि जितने भी जो राज्य हैं उनके साथ बैठकर वार्तालाप कर कर इस समस्या का समाधान करना चाहिए, क्योंकि एक तरीके से एक जो लैंग्वेज का बात की जा रही है कि क्या लैंग्वेज रखे जाए। वैसे काफी सारों ने इंग्लिश को कहा है कि इंग्लिश जो है वो एक तरीके से एक इंटरनेशनल लैंग्वेज भी और काफी ज्यादा इसकी पावर भी कही जा रही है, क्योंकि इससे आ, लोगों को रोजगार भी मिलता है और इससे अपने विचारों को आदान प्रदान भी कर सकते हैं। तो जैसे BJP यहाँ पर जो कर्नाटक के अंदर बेंगलुरु के अंदर एक एमपी थे शायद, मुझे उनका नाम याद नहीं आ रहा, उन्होंने कहा था कि जो बेंगलुरु जो सिटी बनी है वो एक तरीके से इंग्लिश के दम पर ही वो इतनी IT hub बनकर आई है, ये उन, उन्होंने ऐसा बयान भी दे दिया है। अब भाषाओं से संबंधित कुछ हमारे संविधान के अंदर जो आर्टिकल है उनका और हम ध्यान रख लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में ये पूछे जाएंगे, ना कि आपसे ये पूछेंगे कि बेंगलुरु को <laughs> मतलब इंग्लिश के आधार पर बनी IT city है, ऐसा कोई नहीं पूछेगा। खैर देखिए, भारत के संविधान में एक Article 29 आता है, एक आर्टिकल 30 और एक Article 29। Article 29 और आर्टिकल 30 जो है वो अल्पसंख्यक यानी माइनॉरिटीज की रक्षा, माइनॉरिटीज के हितों की रक्षा करने के लिए है। खैर यहां पर क्या कहा गया है इस आर्टिकल में, कहा गया है कि जो नागरिक जो किसी भी वर्ग में अपनी एक भाषा, उसकी एक अलग भाषा है, उसकी एक लिपि है, उसकी कोई संस्कृति है, उसका कोई कल्चर है, तो वो उसको प्रोटेक्ट कर सकता है, उसके पास ये अधिकार है। किसके अकॉर्डिंग? Article 29 के अकॉर्डिंग। और Article 343 जो है वो भारत संघ की आधिकारिक भाषा के भारत आधिकारिक भाषा के बारे में है। इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग जो है देवनागरी लिपि में हिंदी होनी चाहिए। किसके अकॉर्डिंग? 343, ध्यान रखना है इसमें क्या बोला गया है। और अंकों को, जो नंबर सिस्टम है, अंकों को भारतीय अंकों के अंतरराष्ट्रीय रूप का पालन करना चाहिए। इस अनुच्छेद में यह भी कहा गया है कि संविधान लागू होने के 15 वर्षों तक हिंदी को, अंग्रेजी को आधिकारिक, आधिकारिक भाषा के रूप में इस्तेमाल किया जाता रहेगा। अब बात करिए कि 1947 में हम आजाद होते हैं, 1950 के अंदर हमारा संविधान लागू होता है, तो अगर हम इसमें 15 ईयर ऐड कर देते हैं तो 1965 बन जाता है। अब तक शायद वो 15 साल खत्म नहीं हो रहे हैं, तभी ये बात बोली गई है यहाँ पर। अब बात करें Article 346, इसमें बोला गया है कि जो राज्य हैं और जो संघ है यानी जो यूनियन है, या फिर दो राज्यों के बीच में आप कम्युनिकेशन कैसे स्थापित करेंगे, तो ये Article 346 जो है यहाँ पर प्रबंधन करता है। इसमें कहा गया है कि अगर दो राज्य सहमत हैं तो वो चाहते हैं कि हम एक दूसरे से कम्युनिकेशन हिंदी के द्वारा करना चाहते हैं तो आप हिंदी के द्वारा कर सकते हैं। जो भी आपको एक लैंग्वेज चुननी है आप चुन सकते हैं। ये यहाँ पर Article 346 में बात बोली गई है।
एक आर्टिकल आता है हमारे सामने 347, इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति को किसी राज्य की आधिकारिक भाषा के रूप में एक भाषा को चुनने की शक्ति प्रदान करता है। अब यहाँ पर राष्ट्रपति के पास पावर है कि अगर सपोज यहाँ पर उन्होंने कहा कि कर्नाटका के लिए हमने चुन दी हिंदी, लेकिन ऐसा नहीं है कि राष्ट्रपति ने यहाँ पर जो प्रेसिडेंट उन्होंने कहा कि मैंने तो हिंदी चुन दी, मेरे पास तो पावर है आर्टिकल 347 के अकॉर्डिंग। नहीं, ऐसा नहीं है। यहाँ पर बोला गया है कि राष्ट्रपति संतुष्ट हो कि उस राज्य का एक बड़ा हिस्सा भाषा को मान्यता देना चाहता है या भी नहीं, वो तो कभी नहीं देंगे। इसलिए राष्ट्रपति जो है वो कभी भी हिंदी को वहां पर एज ए आधिकारिक भाषा के रूप में लागू नहीं कर सकते। ऐसी मान्यता राज्य के किसी हिस्से या पूरे राज्य के लिए हो सकती है, यानी कहीं कहीं पर भी हो सकती है, पूरे राज्य में भी हो सकती है। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे सामने आर्टिकल आता है। एक आर्टिकल आता है 350 ए। ये जो आप देखते हो ना capital A capital B capital C, इनका मतलब ये होता है कि इनको अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग यानी संशोधन के अकॉर्डिंग जोड़ा गया है। अगर आप स्मॉल लेटर में देखते हो ना तो इनका मतलब होता है क्लोज, तो इसका ध्यान रखना। तो आर्टिकल 350 ए ये अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग आया, आर्टिकल 350 बी ये अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग आया। तो 350 ए कहता है कि प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाएं प्रदान करता है आर्टिकल 350 ए, 350 ए। और आर्टिकल 350 बी जो है कहता है कि भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान करते हैं, यानी कि स्पेशल ऑफिसर नियुक्त किया जाएगा जो माइनॉरिटी या लिंग्विस्टिक के अंदर, और जो ये विशेष अधिकारी जो है ये राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाएगा। और यहां पर यह अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के उपायों से संबंधित इन मामलों की जांच करेगा और अपनी रिपोर्ट जो है वो सीधा-सीधा राष्ट्रपति को सौंपेगा। अब राष्ट्रपति जो है इस रिपोर्ट को या तो संसद में प्रस्तुत करें या फिर जिस राज्य से रिलेटेड है वहां पर उन सरकारों को ये अपनी रिपोर्ट भेज सकते हैं। आर्टिकल 351 केंद्र सरकार को हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश जारी करने की शक्ति देता है। और भारतीय संविधान की आपको पता है कि 8वीं सूची के अंदर 22 आधिकारिक भाषाओं को सूचीबद्ध किया गया है। और आपको ये नजर मार लेनी है कि कौन-कौन सी भाषाएं और कौन-कौन से ईयर के अंदर उनको ऐड किया गया था। अब आगे की राह क्या है? देखिए आगे की राह तो यही है कि अनेकता में एकता हमेशा भारत की जो है वो ताकत ही रही है। इसलिए भाषा से जुड़ी जो पहचान है और भारत के जो एक संघीय राज्य होने का जो संदर्भ में केंद्र और राज्यों दोनों को कोऑपरेटिव मॉडल का पालन करना चाहिए, यानी एक दूसरे के साथ चलना चाहिए तथा भाषा आधिपत्य या अराजकता से बचना चाहिए, यानी कि एक तरीके से आप भाषा को ना लाइए या फिर कोई और विकल्प चुनिए, अकेली एक लैंग्वेज हर एक पे थोपने की कोशिश मत करिए। तो ये बात यहां पर बोली गई है।
उम्मीद करता हूं कि सारा टॉपिक जो है वो हिंदी लैंग्वेज से रिलेटेड आपको समझ में आ गया होगा। जो इसमें आर्टिकल दिए गए थे वो आपको समझ में आ गए होंगे। तो समझ में आ गए होंगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और पीडीएफ के लिए मैं आपको बता चुका हूं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। Thank you for watching this video.